हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज मैं फिर आपके पास आई हूँ कुछ नए टिप्स के साथ, जिनका हेयर सफ़ेद हो रहा है, जिनका केश सफ़ेद हो रहा है, उसको रोकने का कुछ घरेलू टिप्स, जिसे कि आप रोक सकते हैं और बस और कुछ नहीं करना, बस छोटा सा उपाय। तो देखिए, छोटा सा उपाय में क्या करना है, एक लोहे का तावा या लोहे का कढ़ाई, जो भी यूज़ कीजिए, लोहे का होना चाहिए, ठीक है। और उसको क्या करना है, आप दो तीन बादाम में इसमें डाल के पहले थोड़ा देर रोस्ट करूँगी, एक से दो मिनट पहले बादाम को भूनना है, उसके बाद फिर मैं इसमें कुछ सामान ऐड करूँगी। तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा ध्यान से देखें और जब भी यूज कीजिए, जब भी बना मतलब यूज करिए तो एक बार वीडियो ज़रूर वॉच कीजिए, उसके बाद आप यूज करके देखिए, आपको फ़ायदा बहुत जल्दी इसका रिजल्ट नज़र आएगा। तो देखिए, बादाम हमारा लगभग ये हो ही चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज। प्याज नहीं फ्रेंड, प्याज का छिलका, यानी ऊपर का जो प्याज का कवर होता है वो हम ऐड करेंगे। देखिए, प्याज जो है हमारे हेयर के लिए हर तरीके से गुणकारक है, लाभकारक है, बहुत ही अच्छा होता है। ये हम किसी भी तरीके से इसको अपने हेयर पे यूज करें, ये हमारे हेयर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बहुत मतलब कि इसमें बहुत हमारे हेयर को ना जो झड़ने से का मतलब सफ़ेद होने से बहुत मतलब बहुत तरीके का गुण है ये प्याज में, तो आपके हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इसमें क्या करना है, अब मैं हाफ चम्मच मेथी दाना डाली हूँ। हाफ चम्मच मेथी दाना डाल के उसको भी अच्छी तरीके से भूनना है। जब वो भुना जाए तो फिर मैं इसमें हाफ चम्मच कलौंजी डालूँगी, काला वाला जो मंगरेला होता है ना वो डालूँगी। और उसके बाद क्या करना है, अब ये तीन चार सामान मैं इसमें ऐड कर चुकी हूँ। और उसके बाद ये तीनों चारों सामान को अच्छी तरीके से एक बराबर से चलाते हुए इसे हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं, बस पाँच मिनट। जब हल्का सा धुआँ निकलने लगे ना तो आप समझ जाइए कि ये आपका तैयार हो चुका है। ये जो मैं बता रही हूँ फ्रेंड, ये घरेलू टिप्स है जो कि जिनके केस सफ़ेद हो रहे हैं उनके लिए है छोटा सा उपाय। मैं खुद यूज करती हूँ और उसके बाद मैं आप लोग से भी शेयर करती हूँ। तो ये मैं खुद अपने लिए भी यूज करती हूँ फ्रेंड, क्योंकि जो भी है प्याज है, इसमें कुछ ऐसा मैं केमिकल चाहे कुछ भी बाहर का चीज़ ऐसा कुछ यूज नहीं कर रही हूँ जो कि हमारे हेयर के लिए हानिकारक हो। तो मैं जो भी है घर का सामान है, तो इसे अगर करेंगे तो कुछ अच्छा ही हमें रिजल्ट मिलेगा, कुछ नुकसान नहीं होगा। तो आप लोग एक बार ज़रूर यूज करके देखिएगा। और ये देखिए, ये अच्छी तरीके से रोस्ट कर ली हूँ। ये हल्का सा धुआं हमारा निकलने लगे, निकल सॉरी निकलने लगा है। और देखिए क्या करना है, जो कि मैं इसमें मेथी जो डाली थी वो हमारा ना मेथी का कलर काला हो जाना चाहिए। देखिए मेथी का कलर काला हो गया है, तो ये समझ जाइए कि आपका ये हो चुका है। तो अभी जब मेरा अच्छी तरीके से भुना जाएगा तो किसी प्लेट में इसे निकाल के थोड़ा देर ठंडा आने के लिए मैं छोड़ दूँगी।
और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को कैसा वीडियो लग रहा है, क्योंकि कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड हर दिन कुछ नया कुछ अलग आप लोग को देने का। तो देखिए जिनके हेयर इस तरीके से हो चुके हैं, जिनका काला सफ़ेद मिक्स हो जाता है ना हेयर तो अच्छा नहीं लगता है, तो आप उसे रोक सकते हैं। कलर हम यूज कर सकते हैं फ्रेंड, लेकिन कलर से क्या होता है कि थोड़े देर के लिए तो हमारा हेयर काला हो जाता है, लेकिन उसके बाद फिर उससे ज़्यादा ही सफ़ेद हो जाता है, तो वो अच्छा नहीं है। वो हम वो अभी मतलब कि वो नहीं है, छोटा सा उपाय करके हम अपने हेयर को सफ़ेद होने से रोक सकते हैं। ये ज़रूर आपको कंट्रोल करेगा। तो ये से कोई भी यूज कर सकते हैं। आजकल हेयर सफ़ेद होना तो आम बात हो गया है, बच्चे लोग का भी हो रहा है, तो उससे कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए हम अब सभी के केस में हम हेयर डाई तो यूज कर नहीं सकते हैं, अगर बच्चे का हो रहा है तो ये छोटा सा उपाय करके आप उसे रोक सकते हैं। घरेलू टिप्स है, कुछ बाहर का सामान नहीं है। तो आप लोग देखिए, अब देखिए मैं मिक्सी में डाल के इसका एक अच्छा सा पाउडर बना ली हूँ। मेरा छोटा वाला जार नहीं था फ्रेंड, नहीं तो आप छोटे वाले मिक्सी के जार में इसको पीसिएगा, बहुत ही अच्छा इसका पाउडर बनना चाहिए। मेरा हालाँकि ये थोड़ा सा मोटा बना हुआ है, क्योंकि छोटा वाला मेरा ख़राब होने के कारण मैं बड़े वाले में बनाई तो नहीं उतना अच्छा से बना। तो खैर कोई बात नहीं, आप लोग अपना छोटे वाले मिक्सी के जार में कीजिएगा। तो ये देखिए हो गया, बना ली हूँ इसका पाउडर। अब इसमें क्या करना है, तेल यूज करना है। तेल आप कौन सा यूज करते हैं, जो आप तेल यूज करते हैं वो उस तेल को इसमें एक चम्मच डालिए। एक चम्मच तेल ऐड करूँगी और एक चम्मच, दो चम्मच लगभग पानी इसमें ऐड करेंगे। और उसके बाद क्या करना है, इसे अच्छी तरीके से मिला देना है। मिला देने के बाद कम से कम इसे घंटा दो घंटा भर इसे छोड़ दीजिए। उसके बाद जब आप स्नान करने जाते हैं ना, तो सुबह अपने हेयर पे इसे अप्लाई करके और उसके बाद घंटा दो घंटा भर इसको छोड़ दीजिए, कम से कम दो घंटा ज़रूर ज़रूर रखिए। और उसके बाद आप इसको धो लीजिए। देखिएगा कितना अच्छा आपका केस जो है ना शाइनिंग भी करेगा और आपका हेयर में कलर भी जो है दिखने लगेगा। इसका एक अलग ही कलर आपको दिखेगा हेयर में अपना, मतलब कि सफ़ेद बाल भी थोड़ा सा कलर चेंज होगा। बहुत ही अच्छा है, मैं खुद भी यूज करती हूँ, बहुत ही अच्छा है हमारे हेयर के लिए। तो देखिए क्या करना है, इस तरीके से पेस्ट बना दी हूँ। इसमें पानी और तेल दोनों ऐड करना है। अगर आपके पास विटामिन ई का कैप्सूल हो तो वो भी यूज कर सकते हैं, एक डाल दीजिए, वो भी हमारे हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है। और देखिए मैं इस तरीके से आपको अप्लाई करके हाथ पे ही दिखा रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि मतलब कोई थे नहीं जो मैं कैमरा हेयर में यूज की, आप लोग से नहीं दिखा पाई, नहीं तो मैं आप लोग से वो भी शेयर करती। तो इस तरीके से आप सारे हेयर में अप्लाई कर लेना है। और करने के बाद आपको घंटा कम से कम दो घंटा तो ज़रूर रखिए। ये आपके हेयर के लिए बहुत ही अच्छा है, छोटा सा टिप्स है। क्योंकि ये जो है ना कि हमारे हेयर को प्याज तो ऐसे भी हमारे हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है, पता है, मेथी भी अच्छा होता है, कलौंजी भी अच्छा ही होता है। तो जो भी है सब घरेलू है, कुछ भी बाहर से लाने का झंझट नहीं है। घर का कुछ सामान से आप छोटा मोटा उपाय करके अपने हेयर को सुधार सकते हैं। ऐसे भी आजकल हेयर जो है ना बहुत ज़्यादा, बहुत समय से पहले ही केस पकना, झड़ना, ये सब तो आम बात हो गया है। तो छोटा मोटा उपाय करके हम इसे ठीक कर सकते हैं।
तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हम तो यूज़ करते हैं। मैं ये मैं खुद अपने लिए बनाई थी, क्योंकि थोड़ा सा हेयर पे तो केयर करना पड़ता है ना, नहीं तो इतना आजकल जो है समय से पहले केस झड़ना, दो मुँहे केस होना, ड्राई होना, ये सब तो आम बात हो गया। तो थोड़ा छोटा मोटा उपाय करके कोशिश करती हूँ कि ठीक करूँ, क्योंकि केमिकल कितना यूज कीजिएगा, बाहर का जो भी प्रोडक्ट लाइए सभी में कुछ ना कुछ मिलावट रहता है। तो छोटा मोटा उपाय घर का आप करके आप सुधार सकते हैं। तो देखिए इस तरीके का आपका दिख रहा है, बिफोर ऐसा रहेगा, आफ्टर ऐसा रहेगा। तो लगाने से पहले ऐसा, लगाने के बाद ऐसा, फ़र्क आपको खुद ही नज़र आ जाएगा। आप यूज करके देखिए, उसके बाद आप हमको कहिएगा कि कैसा क्या बताई हैं। तो फ़र्क आपको बहुत जल्दी इसका नज़र आ जाएगा कम से कम, लेकिन हाँ कम से कम इसको तीन से चार बार यूज़ ज़रूर कीजिए, तभी आपको इसका रिजल्ट नज़र आएगा। कोई चीज़ तो तुरंत करने से नहीं होता फ्रेंड, कम से कम कुछ दिन यूज कीजिए तभी आपको इसका रिजल्ट नज़र आएगा। हेयर बहुत ही जल्दी इसको काला करता है, बहुत ही जल्दी आपका हेयर काला होगा और बहुत ही अच्छा सॉफ्ट भी होगा। आपको खुद में फ़र्क नज़र आएगा कि हमारा हेयर कितना अच्छा हो रहा है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ज़रूर आप बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड कि मैं कुछ अच्छा से अच्छा आप लोग से वीडियो ज़रूर शेयर करूँ। अगर वीडियो आप लोग को ज़रा से भी अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टिप्स।